देखें से में क्या लिखा है वेदर स्टेट वेदर दी फूलिंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स फर्स्ट दी ओवर हैंगिंग ब्रांचेज ऑफ दी ट्री हैल्ड फोर ओर इंजिस तो फॉल्स होगा बिल्कुल ओर इंजिस थोड़ी रख रखे तो उसने है सैकिने देट्री देपल्ट्री विश दैट ट्री शूट मुटिप्लाइए तो हां एपल्ट्री तो चाहता था कि यह बहुत सारे पेड़ हो तो यह ट्रू होगा next है Henry hit the apple in the drawer तो Henry ने क्या चुपाया था apple drawer में नहीं वो तो Mary ने किया था ना तो यह होगा false third होगा false और उसके बाद fourth में देखिए Mary had not eaten breakfast तो Mary ने क्या breakfast नहीं किया था तो जवाब है false वो तो Henry की बात थी ना Henry ने नहीं किया था breakfast fifth में John made a contribution to his environment तो बिलकुल यह true है environment में कुछ contribute कराना जोन ने वो seed को plant कर दिया D में देखिए short answer questions में first जो है what was the tree's wish tree की खुआइश क्या थी to multiply trees for environment ताकि बहुत सारे पेड़ हों लोगों के लिए और पूरे environment के लिए next है what did the tree say to Mary the tree has two apples Mary से कहा उसने के tree के पास दो apple है क्योंकि एक तो Henry खा चुका था पहली और साथ में एक और line बोली थी गुन-गुन आते वे वो भी आप चाहें तो लिख सकते हैं third में देखिए what happened to the apple inside the drawer who kept it तो जवाब है started to rotting है न apple started rotting सदने लग गया drawer के अंदर apple और Mary ने उस रख रखा था ठीक है तो line पूरी लिख दिएगा the apples inside the drawer started rotting and Mary kept it fourth में है who took the last apple how did he make the tree happy so John John took the last apple and the tree was happy because he planted seeds अब seeds को plant कर दिया John ने तो बहुत सारे tree निकल जाएंगे उसके बाद और इसे के लिए खुश होता है tree fifth है what did the tree sing with great joy तो last में John के साथ जो गाना गाया था न उसने वो enjoyment के साथ गाया था tree ने और कौन सा गाना गाया था वो आप लिख दीजिए सबसे last में गाया था यह पूरा book work और question answer यह सारी चीज़ें आप जो है अपनी copy में उतार लीजिए यह आपको homework है और जो जो चीज़ें मैंने बोली हैं ढूंडने के लिए वो सारी चीज़ें ढूंड कर आप अच्छे से read करने के बाद उसे copy में लिख दीजिए और लिखने के बाद जो है मैं आपको बताऊंगा तब आप copy जो है अपनी उसके photo लेके मेरे नमबर पर send कर दीजेगा ओके